दोस्तों digilocker में हम कैसे अपना कोई भी docoumet upload करें, क्योंकि जैसा आप लोग को पता होगा कि digilocker गवर्नमेंट के द्वारा कुछ docoumet के लिए वैलिड है कि उसे हम कहीं पे यदि दिखा दें तो हम मान्य हो जाता है। तो इस video में हम लोग वही तरीका सीखेंगे कि digilocker में हम कैसे अपना कोई भी docoumet upload करके वेरीफाइड कर दें, ताकि कहीं पे भी दिखाएं ना तो हम मान्य हो जाए। जैसे कि डीएल वगैरह, गाड़ी का आरसी पेपर वगैरह हम उसमें रख सकते हैं। तो चलिए सब कुछ आपको लाइव बताएंगे कैसे docoumet वगैरह अपलोड करते हैं, ए टू जेड प्रक्रिया आपको सिखाएंगे। पूरे video में बने रहिएगा, बहुत शानदार video होने वाली है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की video. लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों मैं लाइव स्क्रीन पे हूँ, आइए बताते हैं digilocker पे हम अपना account कैसे ना अपलोड करते हैं, कैसे सबमिट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे सर्च बार में digilocker गूगल प्ले स्टोर में सर्च कर लेंगे। तो यदि आप पहली बार यहाँ पर आए हैं तो digilocker को डाउनलोड करके और ओपन करिएगा, तो इसमें account बनाना होगा। तो account दोस्तों बनाने के लिए मैंने ऑलरेडी video बना दिया है, इसी video के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, उस पर क्लिक करके आप सीख लीजिए कि account कैसे बनाते हैं। जब account आपका बन जाता है उसके बाद यहाँ पे आती है बात कि हम अपना docoumet वगैरह यहाँ पे अपलोड करें। तो आइए मैं सिखाता हूँ docoumet upload करने का पूरा तरीका कि कैसे docoumet आप यहाँ पे अपलोड करेंगे। यहाँ पे पहले नंबर पर एक ऑप्शन मिलता है होम का, दूसरे नंबर पर एक ऑप्शन है सर्च का, तीसरे नंबर पर एक ऑप्शन है इशूड का और चौथे नंबर पर एक ऑप्शन है मेनू का, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ठीक है, तो आइए मैं आपको बताता हूँ जो यहाँ पे जो इशूड वाला ऑप्शन है इसमें ना दोस्तों आप चाहें ना तो कुछ भी अपना मतलब docoumet आ, मतलब आ, इसमें जितने documents आएंगे वह सारा वैलिड होंगे। आइए मैं आपको बताता हूँ कैसे अपना docoumet इसमें फैच करेंगे। तो सबसे पहले अपना आधार नंबर आपको यहाँ पर देना है और उसके बाद आगे बढ़ना है। अपना आधार नंबर देने के बाद राइट करना है और राइट करने के बाद कंटिन्यू कर देना है। तो जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर हमने अपना आधार नंबर डाल के वेरीफाई कर दिया और वेरीफाई करने के बाद अब हमारे सामने ऐसा एक ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, अब इसमें एक ऑप्शन आ रहा है इशूड का, इस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारा आधार कार्ड पैन कार्ड दोनों इशू हो गया है। अगर हम इसे कहीं पर भी शो करेंगे तो यहाँ पर हमारा ना digilocker वेरीफाइड है, यह गवर्नमेंट के द्वारा भी मान्य है, हम कहीं भी दिखाएंगे तो यह मान्य हो जाएगा। और यहाँ पे एक बार कोड भी आ रहा है जिसे देखकर वो लोग वैलिड कर लेंगे। और पैन कार्ड भी हो गया है, यह दोनों हमारा यहाँ पे सेट हो गया है। ठीक है, और अगर हम यहाँ पर और भी कुछ ऐड करना चाहें जैसे जैसे कि अपना क्लास टेंथ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का मार्कशीट, तो यह सब भी कर सकते हैं। जैसे कि आइए आपको बताते हैं, जैसे मान लीजिए टेंथ का मार्कशीट हमें लोड करना है तो मैंने टेंथ के मार्कशीट पर क्लिक किया। अब आपको अपना बोर्ड सर्च करना है, कौन सा बोर्ड है। ठीक है, तो जैसे कि हमारा यूपी स्टेट बोर्ड है तो मैंने क्लिक किया। अब क्लिक करने के बाद आपको अपना रोल नंबर यहाँ से डाल देना है, ठीक है। उस टाइम रोल नंबर आपका क्या था, तो मैंने यहाँ से अपना रोल नंबर डाल दिया और यहाँ पे किस साल में मैंने पास किया तो वह 2014 में, जैसे मैं इंटरमीडिएट हूँ 2014 डाल दिया। अब यहाँ पे गेट डॉक्यूमेंट पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे कि गेट डॉक्यूमेंट पे हम क्लिक करेंगे, अब यहाँ से हमारी देख सकते हैं कक्षा बारह की ना मार्कशीट फैचिंग हो रही है और अभी कुछ टाइम में ये भी इशूड हो जाएगी और यहाँ पे ऐड हो जाएगी। तो इस तरह से होम वाली बटन पे आके और जो जो आप चाहें तो अपना यहाँ पे ना एडजस्ट कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, जैसे डीएल कर सकते हैं, आप अपना राशन कार्ड कर सकते हैं, इनकम सर्टिफिकेट कर सकते हैं, सारा कुछ यहाँ पे आप अपना यहाँ पे फेच्ड कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आपका सारा कुछ मान्य होगा यहाँ पे जो कुछ आप दिखाएंगे, ठीक है। और यदि आप चाहते हैं कि आप अपने गैलरी से कोई डॉक्यूमेंट लोड करें तो वह दोस्तों वैलिड तो नहीं होगा, होगा बट उसे वेरीफाइड करवाना पड़ेगा। अब जैसे दोस्तों आप अपने फाइल से कोई डॉक्यूमेंट यहाँ पे रखना चाहते हैं तो इसके लिए आपको नीचे स्लाइड करना है, digilocker ड्राइव का एक ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और आप जैसे यहाँ पे न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो अपलोड फाइल पर जाएंगे और आप अपने गैलरी से कोई भी फ़ोटो वगैरह चाहें या कोई भी डॉक्यूमेंट चाहें तो यहाँ पे अपलोड करके कर देंगे तो यहाँ पे लोड हो जाएगा और इसे आप कहीं पे मतलब शो करना तो शो कर सकते हैं, बट ये अभी वेरीफाइड नहीं है, ठीक ना। तो इस तरीके से आप अलग से भी रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो इशूड वाले हैं यह सारे गवर्नमेंट वैलिड हैं, ठीक ना। तो दोस्तों जो भी था मैंने क्लियर इन्फॉर्मेशन आपको देने का प्रयास किया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।